बच्चों गुड मॉर्निंग। आज हम पढ़ रहे हैं हमारी सेकंड क्लास की हिंदी का फोर्थ चैप्टर तितली। तो तितली तो तुम सबने देखी है ना, वो कभी इस फूल पर कभी उस फूल पर ऐसे घूमती रहती है और बच्चों को बहुत अच्छी लगती है और बच्चे उसको पकड़ने के लिए दौड़ते हैं ना। ऐसे ही करते हो ना तुम भी। तो देख लेते हैं आज अपनी इस कविता को पढ़ते हैं। क्या है? दूर देश से आई तितली चंचल पंख हिलाती। दूर देश से आई तितली चंचल पंख हिलाती। फूल फूल पर कली कली पर इतराती इठलाती। फूल फूल पर कली कली पर इतराती इठलाती। कितने सुंदर पंख हैं इसके जगमग रंग रंगीले। कितने सुंदर पंख हैं इसके जगमग रंग रंगीले। लाल बैंगनी हरे बसंती काले नीले पीले। बच्चों ने जब देखी इसकी खुशियां रंग निराले। बच्चों ने जब देखी इसकी खुशियां रंग निराले। छोड़ छाड़ कर खेल खिलौने दौड़ पड़े मतवाले। छोड़ छाड़ कर खेल खिलौने दौड़ पड़े मतवाले। बच्चों के भी पर होते तो साथ साथ उड़ जाते। बच्चों के भी पर होते तो साथ साथ उड़ जाते। और हवा में उड़ते उड़ते दूर देश हो आते। और हवा में उड़ते उड़ते दूर देश हो आते। अच्छी है ना पोएम? तो इसको अच्छे से लर्न करना आप। एक अब समझ लेते हैं इनका हम अर्थ क्या है। दूर देश से आई तितली चंचल पंख हिलाती, यानी कि तितली दूर देश से अपने पंखों को हिलाती हुई आई है। फूल फूल पर कली कली पर इतराती इठलाती, कभी इस फूल पर कभी उस कली पर, कभी इस फूल पर कभी उस कली पर, ऐसे इधर उधर भागती रहती है, अपने आप पर इतराती रहती है, है ना, रीझ जाती है वो। कितने सुंदर पंख हैं इसके जगमग रंग निराले, लाल बैंगनी हरे बसंती काले नीले पीले। कह रहे कि तितलियों के कितने सारे पंखों के कितने रंग हैं, कोई काला है, कोई बैंगनी है, कोई नीला है, कोई पीला। दिख रही है ना हमारी फोटो में यहाँ पे ये तितलियां। तो इनके पंख बहुत ही सुंदर और रंग बिरंगे हैं। बच्चों ने जब देखी इसकी खुशियां खेल निराले, छोड़ छाड़ कर खेल खिलौने दौड़ पड़े मतवाले। जब तितली दिखती है तो तुम्हारा भी मन करता है कि तितली को पकड़े, तितली को देखें, है ना। तो बच्चे अपने खिलौने वगैरह छोड़ करके उनको पकड़ने के लिए भाग पड़े।
बच्चों के भी पर होते तो साथ साथ उड़ जाते और हवा में उड़ते उड़ते दूर देश हो आते। अब तितली को पकड़ने के लिए जाते हैं, तितली उड़ के दूसरे उस पे चली जाती है ना, फूल पे या कली पे, तो बच्चे फिर दूसरे फूल के पास जाते हैं। इस तरह से अगर बच्चों के भी पंख होते तो तितली के साथ साथ दूर तक चले जाते। मन करता है ना तुम्हारा भी कि इस तितली के साथ साथ ही घूम जाऊं, मैं भी उड़ जाऊं, है बेटा। तो ये अपने पोएम पढ़ी है और अब करेंगे इनके शब्दार्थ। जैसे चंचल, चंचल मीन्स नटखट, इतराना नखरे दिखाना, इठलाना गर्व से झूमना, निराले मतलब अनोखे, मत वाले मस्त। जब तितली दिखती है तो बच्चे फिर उसी के मस्ती में मस्त हो जाते हैं ना, और चीजों का ध्यान ही नहीं रहता, तो वहां कहा है मत वाले। अब बेटा कर लेते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। और क्वेश्चन आंसर में हमारे पास है तितली कहाँ से आई। हमने कविता पढ़ी है, उसमें क्या है, दूर देश से है ना, तो यहाँ हमने लिख लिया दूर देश से, तितली दूर देश से आई है। तितली के पंख कैसे होते हैं बताओ? रंग बिरंगे और सुंदर होते हैं। कोई काला है, कोई नीला है, कोई पीला है, है ना। तो अगला प्रश्न अपने पास है बेटा, तितली कहाँ इठलाती है? कहाँ पे इठलाती है? कभी फूलों पर, कभी कलियों पर, तो फूलों और कलियों पर ही इतराती रहती है वो। बच्चे क्या देखकर दौड़ पड़े? क्यों दौड़ पड़े बच्चे? तितली के खेल और तितली को देखकर, तितली को यूं इधर उधर भागते देखकर बच्चे उसके साथ उसको पकड़ने के लिए भाग लिए, है ना। तो अब आगे है आपकी बात। तो आपकी बात में देखते हैं क्या आपने तितलियां देखी हैं, और यदि हाँ तो कहाँ। तो ये आप अपने आप लिखोगे। क्या लिखोगे? तितली तो सभी देख लेते हैं भाई, हमारे घर के पास हमने पौधे लगा रखे थे उस पे देखा, या स्कूल में देखा, है ना, जहां भी देखा वहां लिख देंगे। यदि आपके पंख होते तो क्या करते? क्या करते भाई? हम भी तितली की तरह उड़ जाते, आसमान में दूर तक उड़ के आते, है ना। अब नीचे जो है सुने, बोले और लिखें, तो मैं इनको पढ़ूंगी, आप मेरे साथ साथ बोलना और फिर इनको यहाँ पे लिखना जो ये खाली जगह है यहाँ पे। जैसे चंचल, बोलो चंचल, खुशियां, तितलियां, बसंती, पंख, रंगीले। ठीक है, इसमें अंक की मात्रा पढ़ी हमने और चंद्र बिंदु, तो दोनों में अंतर भी देखा, बोलने में ही अंतर आ जाता है। ठीक है बेटा, अब अपने पास है मिलान करो। ये इधर जो लिखे हुए हैं उनसे इधर वालों को मिलाना है बेटा, मैंने यहाँ पे मिला दिया है। देखो, फूल फूल पर क्या घूमता है? पंख इसके मत वाले या कली कली पर या रंग रंगीले? तितलियां घूमती हैं फूल फूल पर, कली कली पर, तो यहाँ हमने इसे मिला दिया है। उसके बाद है जगमग। जगमग क्या थे? जगमग रंग रंगीले। कविता में आए थे ना पंख इनके जो सुंदर कितने जगमग रंग रंगीले, है ना।
आगे है कितने सुंदर, तो ये पंख हैं इसके, इसे हमने मिला दिया। दौड़ पड़े, कौन दौड़ पड़े थे? मत वाले, दौड़ पड़े मत वाले। आ गया ना। हाँ, आगे अपने पास है भाषा की बात। तो यहाँ पे हमें शब्द बनाने हैं। जैसे यहाँ के क्या बना रखा है? पंख। ये क्या है? जामुन। लेकिन इसमें पंख लाल लाल लिख रखा है ना, इधर जा से लाल लिख रखा है, तो इन दोनों को जो लाल से लिख रखे हैं इनको मिलाकर हमने नया शब्द बना दिया पंजा, पंजा, पंजा। ऐसे ही आगे हमें बनाने हैं। तो ये क्या है? चंचल दाम, इसमें च और अंक की मात्रा चन, ये जो है ये रेड से लिख रखा है, तो इन अक्षरों को नीचे लिखना, चन और दा, चंदा, अंग और क, अंक। इनका एक एक तुम्हें ये अक्षर यहाँ पे लेना है, ठीक है। आगे कंधा, कंधा। कंधा क्या होता है पता है? हाँ, वेरी गुड। तो बेटा इसी के साथ अपना लेसन खत्म हो जाता है। ये जो इसका अभ्यास है, प्रश्न उत्तर है, इनको नोटबुक में लिखोगे और अच्छे से इसकी तैयारी करोगे और कविता को लय के साथ गाओगे और अपने मम्मी पापा को सुनाओगे, ठीक है। Thank you.